अगर आप एफ एन ओ सेगमेंट में trade कर रहे हो, आप पॉसिबली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट पे मिस आउट कर रहे हो, जो है ओपन इंटरेस्ट। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप ओपन इंटरेस्ट को एनालाइज कर सकते हो एंड ओपन इंटरेस्ट एग्जैक्टली होता क्या है। पर आगे बढ़ने के पहले as always please make sure to like the video and subscribe to our channel as well. And चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, ओपन इंटरेस्ट का अगर मैं वेरी सिंपली एक छोटा सा रिकैप आपको दे दूं, अगर आपको नहीं पता है तो एक लाइन में अगर मैं बताना चाहूं कि ओपन इंटरेस्ट एग्जैक्टली होता क्या है, तो it is the number of outstanding positions, right. So कितने पोजीशंस यहां पर डेरिवेटिव सेगमेंट में trade किए जा रहे हैं, कितने ओपन पोजीशंस है, वो आपको ओपन इंटरेस्ट के थ्रू पता लग सकता है। ये तो हो गई वेरी सिंपली एक छोटा सा रिकैप ऑफ ओपन इंटरेस्ट। अभी यहां पर मेजरली दो फैक्टर्स होते हैं अगर हम फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की बात करें। फर्स्ट ऑफ ऑल तो होता है प्राइस, राइट। सो प्राइस या तो ऊपर जा सकता है या तो नीचे जा सकता है, that's out of the equation, right. अभी सेकेंडली जो हम आज की वीडियो में बात कर रहे हैं वो है ओपन इंटरेस्ट। अभी ओपन इंटरेस्ट भी एक ऐसा नंबर है जो वंस अगेन ऊपर जा सकता है because और पोजीशंस Buildup हो सकते हैं मार्केट में, या तो अगर पोजीशंस काटे जा रहे हैं यानी कम किए जा रहे हैं तो ओपन इंटरेस्ट जो है वो नीचे भी जा सकता है, because open interest once again क्या है, number of open contracts in the market, very simple, right. So number of open contracts तो बढ़ भी सकते हैं एंड घट भी सकते हैं। सो यहां पर चार पॉसिबल कंक्लूजन्स होते हैं जब भी हम price as well as open interest को साथ में देखें, एंड इसी के बारे में अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। So let's very quickly go to my laptop screen now and इन चारों चीजों के बारे में वेरी क्विकली हम डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइस, यहाँ पर मैंने एक छोटा सा Google sheet बना दिया है आप सभी लोगों के लिए, ताकि ओपन इंटरेस्ट का जो रीडिंग है वो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा ईजी हो जाए। एंड हम एक काम करेंगे, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे देंगे ताकि आप जब भी इसको रेफर करना चाहो आप डेफिनेटली कर सकते हो। ओके, सो गाइस, जैसे हमने डिस्कस किया था कि price as well as open interest हमारे दो मेजर फैक्टर्स होते हैं, राइट। सो प्राइस या तो ऊपर जा सकता है एंड यहाँ पर अप अप इसीलिए लिखा हुआ है मैंने, या तो नीचे जा सकता है। लाइकवाइज जब भी प्राइस ऊपर जा रहा है तभी ओपन इंटरेस्ट या तो उसके साथ ऊपर जा सकता है या तो नीचे जा सकता है। एंड जब भी प्राइस नीचे जा रहा है तभी ओपन इंटरेस्ट फिर से या तो ऊपर जाएगा, या जब भी प्राइस नीचे जा रहा है तभी ओपन इंटरेस्ट नीचे जाएगा। अभी इन सारी चीजों को हम one by one very simply हम समझने की कोशिश करते हैं।
सो फर्स्ट इंस्टेंस क्या है, जब भी प्राइस ऊपर जा रहा है एंड ओपन इंटरेस्ट भी प्राइस के साथ ही ऊपर जा रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसका जो रिजल्ट है वो होता है एक Long Buildup बोलते हैं, राइट। सो यानी बायर्स यहाँ पर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और भी कॉन्ट्रैक्ट्स आते जा रहे हैं मार्केट में, प्राइस जैसे जैसे ऊपर जा रहा है उस स्टॉक का वैसे वैसे और भी ट्रेडर्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट्स बनाने से बिल्कुल भी डर नहीं रहे हैं। एंड यहाँ पर जस्ट मैं क्लियर करने के लिए बता रहा हूँ, हम फ्यूचर्स के ओआई की बात कर रहे हैं, राइट। सो यहाँ पर वेरी सिंपली इस स्टॉक में अगर ऐसा कुछ डेटा आपको देखने को मिलता है जहां पर प्राइस भी ऊपर जा रही है एंड ओपन इंटरेस्ट जो है वो भी ऊपर जा रहा है, उसका मतलब वेरी सिंपली एक Long Buildup है। इसी वजह से मैंने इसके मीनिंग के सेक्शन में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश लिखा है यहाँ पर, जो आउटलुक है हमारा, राइट। एंड ऑप्शंस की अगर मैं बात करूं, अ-, अगर आप एक ऑप्शंस के ट्रेडर हो एंड ये डेटा आपको देखने को मिलता है कि प्राइस भी ऊपर जा रही है एंड जो ओपन इंटरेस्ट है वो भी ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर क्या हमें चाहिए as a option buyer specially, हमें ऑप्शन बाइंग जब भी करना है तभी एक तेज मोमेंटम चाहिए हमारे फेवर में ऑन दी अपसाइड। एंड ये अगर आपको प्राइस एक्शन के साथ साथ आपको ये भी देखने को मिलता है कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा भी आपको सपोर्ट कर रहा है, हो सकता है आपका जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है इस डेटा पॉइंट की वजह से हायर साइड पे चले जाए एंड एक्चुअली आप ऑप्शन बाइंग करने का मे बी सोच भी सकते हो, राइट। सो इसी वजह से ऑप्शंस के trading के पर्सपेक्टिव से मैंने यहाँ पर कॉल ऑप्शन बाय यानी सीई बाय लिखा हुआ है। नेक्स्ट हम चीज के बारे में बात करते हैं जहां पर प्राइस ऊपर जा रही है बट जो ओपन इंटरेस्ट है वो नीचे जा रहा है, राइट। सो इसका मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, जो रिजल्ट है वो है Short Covering. ये आपको जनरली तभी देखने को मिलेगा जब भी प्राइस काफी नीचे आ चुकी है एक स्टॉक की एंड तेजी से ऊपर जा रही है। तभी क्या होता है, जो शॉर्ट्स जिन्होंने बना के रखे हैं वो जनरली थोड़ा सा डरने लग जाते हैं एंड उसी वजह से वो शॉर्ट्स के जो है अपना फ्यूचर्स में उन्होंने जो शॉर्ट पोजीशंस बनाए हुए थे वो एग्जिट करने की कोशिश करेंगे, राइट। एंड वही चीज आपको देखने को मिलेगी बिकॉज वो अपने पोजीशन से एग्जिट कर रहे हैं, ओपन इंटरेस्ट जो है वो नीचे चले जाएगा। सो प्राइस भले ऊपर जा रहा है पर ओपन इंटरेस्ट नीचे चले जाएगा। जिन्होंने शॉर्ट किया अगर वो डर रहे हैं, वो भाग रहे हैं, वो कोई भी प्राइस में कवर करने के लिए रेडी होंगे अगर इनफ अपसाइड आपको देखने को मिल गया। बट कंपैरेटिवली Long Buildup से ये थोड़ा सा वीकर बुलिश माना जाता है, वीक बुलिश इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। एंड जब भी ऑप्शंस के पर्सपेक्टिव से हम बात कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा वीक बुलिश है बट फिर भी अगर हमें ऑप्शंस के पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव से trade करना है तो हम यहाँ पर पुट ऑप्शन की सेलिंग पे फोकस कर सकते हैं, right. And call option buy में भी हम यहाँ पर नहीं करेंगे तो बेटर होगा बिकॉज जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा वीक हो सकता है, बुलिशनेस जो है वो थोड़ा सा वीक हो सकता है। थर्ड हम सिनेरियो पे चले जाते हैं जहां पर यहाँ पर प्राइस नीचे जा रही है, कीप दैट इन माइंड।
सो, अभी प्राइस नीचे जा रही है एंड ओपन इंटरेस्ट जो है वो ऊपर जा रहा है, राइट। तो ये थर्ड हमारा सिनेरियो है। इसका मतलब क्या है? Short buildup, यानी प्राइस नीचे जा रही है, ट्रेडर्स को ये भरोसा है कि और प्राइस नीचे जाएगी एंड जो ट्रेडर्स हैं वो और भी शॉर्ट पोजीशंस Buildup कर रहे हैं उस स्टॉक में। उसको हम क्या बोलेंगे? उसका मीनिंग वेरी सिंपली ये है कि क्योंकि और भी कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड होते जा रहे हैं शॉर्ट साइड पे, राइट, तो आप बोल सकते हो उसका जो मीनिंग है वो एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस का सिग्नल है। एंड जो ऑप्शंस का trade है, वंस अगेन हम यहाँ पर बाइंग पे फोकस कर सकते हैं, पुट ऑप्शन के बाइंग पे, बिकॉज हमें एक तेज अगर डाउन ट्रेंड मिल गया तो जो पुट ऑप्शन के प्रीमियम्स है वो काफी अच्छे से ऊपर की दिशा में जाने लग जाएंगे एंड ऑप्शन बायर्स को तो एग्जैक्टली वही चीज चाहिए। लास्ट जो हमारा सिनेरियो है वो क्या है, यानी प्राइस जो है वो नीचे तो जा रही है बट जो ओपन इंटरेस्ट है वो भी उसके साथ साथ नीचे की दिशा में जा रहा है। सो, इसका रिजल्ट क्या है, इसको हम बोलते हैं long unwinding. ये कभी हो सकता है जब भी एक जो स्टॉक है वो अप ट्रेंड में हो एंड एक सडन यू टर्न मार दे वो स्टॉक, यानी नीचे चले जाना शुरू कर दे। आपको जनरली देखने को मिलेगा कि जिन्होंने भी लॉन्ग पोजीशंस उस स्टॉक में बिल्ड किया है वो थोड़े से डर जाएंगे एंड वो कवर के लिए भागेंगे, यानी एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। एंड ये थोड़ा सा वीक बेरिश सिग्नल होता है when compare to short buildup, right. इसी वजह से यहाँ पर जो मैंने ऑप्शंस के पर्सपेक्टिव से trading सिग्नल दिया है वो यहाँ पर कॉल ऑप्शन का सेलिंग किया है। तो चाहे आप फ्यूचर्स में trade कर रहे हो या ऑप्शन बाइंग में या इवन ऑप्शन सेलिंग में, तीनों के बारे में यहाँ पर हमने डिस्कस कर दिया है। यानी फर्स्ट टू जब भी आपको सिनेरियो देखने का मिलता है, आप फ्यूचर्स में ऑब्वियसली बाइंग पे ज्यादा फोकस कर सकते हो। लाइकवाइज लास्ट टू जब भी आपको देखने को मिलते हैं सिनेरियोज, आप फ्यूचर्स में शॉर्ट साइड पे trade करने की पॉसिबली सोच सकते हो अगर प्राइस एक्शन भी कंफर्म कर रहा है। अभी चलिए एनएसई के वेबसाइट पे एक्चुअली इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। सो, यहाँ पर मैंने एनएसई का जो वेबसाइट है वो ओपन अप कर दिया है, आपको ऐसे कुछ देखने को मिलेगा। वेरी सिंपली मैं एक कोई भी रैंडम स्टॉक का एग्जाम्पल लेता हूँ। लेट्स से सबसे बड़ा जो Indian market cap wise stock है वो है Reliance Industries, right. So example मुझे हमेशा इसका लेने को पसंद आता है। यहाँ पर मुझे क्या करना है, वेरी सिंपली थोड़ा सा स्क्रोल करके यहाँ पर इक्विटी मुझे देखने को मिल रहा है, मैं derivatives पर चले जाऊंगा। Derivatives के बाद कीप इन माइंड आपको जो एक्सपायरी डेट है वो नेक्स्ट मंथ की मे बी चूज करनी पड़ेगी। Why is this? Because last दो तीन दिन ही बाकी है जब मैं इस वीडियो का रिकॉर्ड कर रहा हूं एक्सपायरी के लिए, सितंबर की एक्सपायरी के लिए। इसी वजह से जो ट्रेडर्स है वो नेक्स्ट एक्सपायरी में trade करना शुरू कर देंगे। एंड आपको जो सबसे ज्यादा एक्यूरेट डेटा कभी मिलेगा जब भी न्यू एक्सपायरी चालू हो गई है and at least four to five trading days हो गए हैं, ताकि इनफ ओपन इंटरेस्ट Buildup हो पाए, तो आपको एक्चुअली चेंज का एक डिसेंट आइडिया मिलेगा।
बट एनीवेज मैं यहाँ पर एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ। सो यहाँ पर स्टॉक फ्यूचर्स में मुझे जाना है and keep in mind once again हम अक्टूबर की एक्सपायरी का देख रहे हैं। सो ओपन इंटरेस्ट हर एक्सपायरी में भी वेरी करता है। सो अगर मैं सितंबर का ओपन इंटरेस्ट देखूंगा मे बी कुछ और आपको नजर आएगा, but just to keep it simple and जो अभी हमने Google sheet पे एग्जाम्पल देखा उसको मैं सप्लीमेंट करने के लिए या उसका एग्जाम्पल देने के लिए ये चीज आपको दिखा रहा हूँ। सो स्टॉक फ्यूचर्स पे मैं क्लिक करूंगा, थोड़ा सा वंस अगेन स्क्रोल डाउन करूंगा, यहां पर आपको very simply percentage change in open interest पे जाना है। यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो ओपन इंटरेस्ट है वो अक्टूबर के ओपन इंटरेस्ट में अगर आप देखोगे तो 73% बढ़ा है। आपको यहां पर माइनस सेवेंटी थ्री नहीं दिख रहा है, प्लस सेवेंटी थ्री दिख रहा है, राइट। सो अगर मैं वेरी सिंपली चार्ट पर भी चले जाऊं, आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक तेजी से आपको फॉल देखने को मिल रहा है रिलायंस इंडस्ट्रीज में। एंड ये क्या है, साथ साथ में जो ओपन इंटरेस्ट है वो बढ़ रहा है। फिर से मैं Google sheet पे चले जाता हूं ताकि बिल्कुल भी आपको कंफ्यूजन ना हो। यहां पर कौन सा सिनेरियो ये है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर हमें बता सकते हो वीडियो को पॉज करके, पर अगर आपको नहीं पता है तो एग्जैक्टली यहां पर क्या हुआ है। सो रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो प्राइस है वो तो नीचे गया है, ओपन इंटरेस्ट ऊपर गया है, राइट। सो रिजल्ट क्या है, Short Buildup है। इसका मतलब क्या है, स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस देखने को मिल रहा है इस डेटा के कंक्लूजन से। डेटा को देख के आपको बेसिकली समझ में आ रहा है कि और भी कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हो रहे हैं एंड जो रिजल्ट है वो एक Short Buildup का रिजल्ट है। अभी चलिए एक पॉसिबल बुलिश स्टॉक का एग्जाम्पल ले लेते हैं जो है हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर क्लियरली आपको देखने को मिल रहा है, ये एक डेली चार्ट पे मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं, डिसेंट आपको एक अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। सो मार्केट गिरने के बाद भी आपको देखने को मिल रहा है जो हिंदुस्तान यूनिलीवर है वो काफी स्ट्रॉन्ग होल्ड कर रहा है। अभी इसको ही हम क्या करेंगे, आप सेम चीज यहां पर ये अप्लाई कर सकते हो। सो हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर मैं टाइप करता हूं एंड यहां पर सेम चीज मुझे करनी है। सो थोड़ा सा स्क्रोल डाउन करूंगा, derivatives पे मैं क्लिक करूंगा एंड मुझे क्या करना है, एक्सपायरी डे पे फिर से 27 अक्टूबर चूज करना है बिकॉज लास्ट कुछ ही दिन बाकी है एक्सपायरी के लिए। सो वंस अगेन मैं आपको रीइटरेट कर देता हूं या वापस से बता देता हूं, first couple of days and last couple of days आपको ओपन इंटरेस्ट जो है वो थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए बिकॉज काफी ज्यादा मूवमेंट हो जाता है ओपन इंटरेस्ट में। सो, जब ये एक न्यू कॉन्ट्रैक्ट की शुरुआत होती है एटलीस्ट 3 टू 4 डेज के बाद आप ये सेम एनालिसिस तभी कर सकते हो। पर जैसे मैंने आपको बताया just for an example purpose मैं ये आपको बता रहा हूँ। सो स्टॉक फ्यूचर्स में चले जाना है एंड नीचे जाके मैं देखूंगा मुझे क्या नजर आ रहा है, percentage change in open interest positive है। चार्ट पे अगर मैं चले जाता हूं एक ट्रेंड मुझे डेफिनेटली ऑन दी अपसाइड नजर आ रही है, डाउन ट्रेंड तो नहीं नजर आ रही है, राइट।
Going back to our Google sheet, आपको क्या देखने को मिल रहा है, प्राइस ऊपर जा रही है, ओपन इंटरेस्ट कहां पर जा रहा है, फिर से ऊपर जा रहा है। इसका मतलब क्या है, long buildup चल रहा है हिंदुस्तान यूनिलीवर में। सो, यहाँ पर हमने दो एग्जाम्पल्स के बारे में डिस्कस कर लिया जहां पर long buildup भी हो रहा था एंड short buildup भी हो रहा था। लाइकवाइज आप सेम चीज प्रैक्टिस कर सकते हो Short Covering के साथ भी as well as long unwinding के साथ भी। होपफुली यहाँ पर इस वीडियो के थ्रू आपको समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो ओपन इंटरेस्ट क्या है एंड कैसे आप स्टॉक्स में एनालाइज कर सकते हो ओपन इंटरेस्ट को। हमने long unwinding के बारे में बात की, short covering, short buildup as well as long buildup के बारे में हमने बात किया एंड होपफुली बहुत वैल्यू मिली होगी इस वीडियो से आप सभी को। अगर आपको वीडियो जेन्युइनली अच्छा लगा, एक छोटी सी ही रिक्वेस्ट होती है हमारी, please make sure to like the video and subscribe to our channel as well. And मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.